Hello students, welcome to Abhilakshya academy. Abhilakshya academy में आप सभी का स्वागत है और आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं compound interest का पार्ट फोर और इसमें बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन इस आपको देखने को मिलेंगे। बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चन इसमें रखे हैं जो अभी recent exams C P O, M T S, C H S L, C G L में आए हैं, ठीक है। और बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चन है। इसमें रेशियो का रेशियो की ज़रूरत पड़ेगी, अनुपात की ज़रूरत पड़ेगी और इसमें जैसे जैसे इसमें ज़्यादातर क्वेश्चन रेट ऑफ interest वाले हैं कि रेट ऑफ interest किस किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं जिसमें आपको रेट ऑफ interest निकालने की ज़रूरत पड़ती है। तो मैंने ज़्यादातर टाइप, बल्कि मोस्टली सारे ही टाइप मैंने इसमें रखे हुए हैं कि किस किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं जिसमें रेट ऑफ interest आपको निकालने की ज़रूरत पड़ती है। तो स्टार्ट करते हैं आज का पहला सवाल देखते हैं। देखो, अगर यहाँ पर बात करें, if the sum of compound interest compounded annually becomes three times in four years then what with what then with the same interest the sum will become in eighty one times. इसने कहा है क्वेश्चन में कि भाई एक कोई प्रिंसिपल है वो compound interest के हिसाब से अगर चलते तो तीन गुना हो जाता है कितने वर्षों में, चार वर्षों में। तो वो पूछ रहा है उसी प्रिंसिपल को इक्यासी गुना होने में कितना समय लगेगा। बहुत आसान सवाल है। देखो, अगर मैं बात करूं कॉन्सेप्ट की, अगर मैं बात करूं कॉन्सेप्ट की तो अगर मैं बात करूं कॉन्सेप्ट की तो compound interest के अंदर compound interest के अंदर या बात करें चक्रवृद्धि ब्याज के अंदर क्या होता है कि अगर अगर किसी प्रिंसिपल और अमाउंट के बीच में क्या टाइम और रेट टाइम और रेट दोनों ही बराबर होते हैं, ठीक है। मतलब जो रेट चल रहा है वो भी आगे भी चलता रहे, मतलब अगर यहाँ पर दो साल लिया है तो आगे भी दो ही साल ले, और जो दर थी मतलब जो ब्याज दर थी वो भी वैसी ही रहे, मतलब अगर दस परसेंट था तो बाद में भी दस परसेंट रहे। तो हमेशा क्या रहता है कि जितना टाइम और रेट आप यहाँ ले रहे हो तो अगले उतने ही टाइम और रेट में ये फिर से यही प्रिंसिपल जो है इतना अमाउंट बन जाएगा। कहने का मतलब एक एग्जांपल अगर लें तो मैं कह रहा हूं कि अगर कोई प्रिंसिपल है अगर कोई प्रिंसिपल है मान लो मैं सौ रुपये प्रिंसिपल मान रहा हूँ, ठीक है। अगर मैं ये कहूँ कि ये प्रिंसिपल चक्रवृद्धि ब्याज दर से दो वर्ष में तीन गुना हो जाएगा, इसका मतलब तीन सौ रुपये हो जाएगा। तो यहाँ पर ब्याज दर जो भी थी हमें नहीं पता है, हमें दी भी नहीं गई है, ठीक है। जो भी दर थी, जो भी रेट था, जो भी टाइम था, यहाँ पर आपको दिया हुआ है, ठीक है। दो इयर्स दिए हुए हैं, रेट से हमें कोई मतलब नहीं, रेट तो हमें निकालना ही है, ठीक है। हो सकता है निकालना पड़े और हो सकता है ना भी निकालना पड़े, ठीक है। तो यहाँ पर इसने कहा कि भाई सौ रुपये थे किसी दर से, ये सौ रुपये जो है तीन सौ रुपये हो जाते हैं दो वर्षों में। तो जो भी दर रहेगी वो अगले इतने ही टाइम पीरियड, जितना टाइम यहाँ है, अगले दो साल में फिर से जैसे ये इसका तीन गुना हुआ था तो अगले दो साल में ये वाला वैल्यू तीन गुना हो जाएगी, इसका मतलब नौ सौ रुपये हो जाएगी। कहने का मतलब ये है कि अगर समय और दर बराबर रहती है तो अनुपात मूलधन और अमाउंट का, मतलब कि मिश्रधन का हमेशा क्या रहता है, इक्वल रहता है। अगर यहाँ पर एक से तीन हुआ है तो ये भी एक से तीन ही होगा, बिल्कुल तीन गुना ही होगा। कब? जब ये टाइम पीरियड क्या रहेगा, कांस्टेंट। ठीक है, इस चीज का आपको ध्यान रखना है और इसी कॉन्सेप्ट के ऊपर आपको देखने को मिलेंगे बहुत सारे क्वेश्चन। देखो अब जैसे ये वाला क्वेश्चन है, इसने कहा कि कोई मूलधन है वो कंपाउंडेड ईयरली है, becomes three times in four years. ठीक है, तो अगर मैं ये कह रहा हूँ कि कोई मूलधन है, प्रिंसिपल है, कोई भी मूलधन है, ये क्या कर रहा है, ये चार वर्षों में तीन गुना हो जाता है। तो प्रिंसिपल तो आप कुछ भी मान सकते हो, कोई भी प्रिंसिपल मान सकते हो। तो मैं सबसे आसान वैल्यू मान के चलता हूँ, क्या, एक रुपए, क्योंकि एक रुपए का तीन गुना भी करना आसान है और एक रुपए का इक्यासी गुना भी करना आसान है। ठीक है, अगर कोई और वैल्यू लोगे, मान लो पचास ली या दो सौ ली या तीन सौ ली, तो कहीं ना कहीं इक्यासी गुना आपको करने में टाइम लगेगा। तो एक रुपये ले लो, एक रुपये का इक्यासी गुना आराम से हो जाएगा और जो तीन गुना है भी वो भी आराम से हो जाएगा। तो इसने कहा कि इस एक रुपये का, इस एक रुपये को कितने रुपए बनने में, तीन गुना, तीन गुना होने में, ना, तीन गुना होने में कितना टाइम लग गया यहाँ पर इसको, इसने कहा भाई चार साल लग गए। कितने साल लग गए? चार साल लग गए। ठीक है, तो अब ये हमें पता है कि कोई मूलधन था, चार वर्षों में तीन गुना हो गया। तो अगले चार वर्ष की अगर मैं बात करूं, अगले चार वर्ष की, अगर यहां पर ये टाइम पीरियड है तो अगले चार वर्षों में क्या होगा कि ये अगर एक से तीन हुआ है तो यहां से तीन गुना अगर हुआ है तो ये वैल्यू भी अगले चार साल में तीन गुना हो जाएगी। कहीं ना कहीं ये इसका तीन गुना अगर कहूं तो कितने रुपए आ जाएगा, ये नौ रुपये आ जाएगा। तीन का तीन गुना कर दिया। ठीक है, इस तरह से चल रहा है, लेकिन हमें कहां तक पहुंचना है, इक्यासी तक। तो इसका मतलब ये है कि अगले चार वर्षों में, अगले चार वर्षों में ये इसका भी तीन गुना हो जाएगा, इसका मतलब सत्ताईस रुपये हो जाएगा, नौ रुपये का तीन गुना। ठीक है, और अगले चार वर्षों में, अगले चार वर्षों में ये सत्ताईस का भी तीन गुना हो जाएगा और ये कितना आ जाएगा, इक्यासी। और जितना चाहिए था हमें इक्यासी रुपये वो आपको मिल गया है। कितना चाहिए था, इक्यासी गुना चाहिए था, वो आपको मिल गया है। तो अब देखो ईयर्स काउंट कर लो कितना टाइम इसको लग गया है। ठीक है, ईयर्स काउंट कर दो। हमने कहा कि ये भाई देखो चार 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 और चार, ये सारे मिलाकर चार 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 साल कहीं ना कहीं बारह वर्ष लग गए हैं। और यहाँ से आप देखो बारह वर्ष कहाँ लिखा है, हमने कहा ये लिखा ठीक है, बारह ये लिखा और आंसर क्या आ जाएगा, बारह वर्ष। ठीक है, मतलब इस तरह से ही चलना है, अनुपात सेम रहता है। अगर ब्याज दर नहीं दी है, लेकिन ब्याज दर जो भी चल रही है वही सेम ही चल रही है, और जो टाइम पीरियड दिया है उस टाइम पीरियड में हमेशा ऐसा ही होगा कि जितना अगर चार वर्षों में दिया है इतना गुना हो गया है तो अगले चार वर्षों में भी वो उतना ही गुना होगा, और गुणा कर कर करके जितनी वैल्यू आपसे पूछी जाए वहां तक ढूंढ लो और आपका आंसर आ जाएगा। बहुत आसान है। एक नेक्स्ट क्वेश्चन और देखते हैं। और देखो सी एच एस एल के एग्जाम में है ये, इकतीस पाँच दो हज़ार बाईस की शिफ्ट में था ये। अगर मैं बात करूं एम टी एस की, तो इसने कहा कि if a certain sum at compound interest become three times in four year, इसका मतलब इसने कहा कि तीन गुना हो जाता है चार वर्षों में। ठीक है, यहाँ पर इसने कहा कि कोई मूलधन है, प्रिंसिपल है, ठीक है, हमने कहा वो एक रुपये है, ठीक है, ये चार वर्षों में तीन गुना हो जाता है। कितने वर्षों में भी? चार वर्षों में तीन गुना हो जाता है। हमने कहा एक से तीन हो गया। ठीक है, इसने कहा कितने वर्षों में वो नौ गुना हो जाएगा। हमने कहा ठीक है, इसका अगले चार वर्षों में इसका भी तीन गुना, इसका तीन गुना, तो कहीं ना कहीं नौ आ जाएगा और मूलधन का नौ गुना हो गया वो। तो कितने वर्ष लग गए इसको ऐसा आने में? हमने कहा ये चार वर्ष और ये चार वर्ष, टोटल मिलाकर आठ वर्ष आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, इस चीज का आपको ध्यान रखना है, अनुपात सेम रहेगा हमेशा। अगर यहाँ से एक से तीन हुआ है मतलब तीन गुना हुआ है, तो अगले टाइम पीरियड में भी वो तीन ही गुना होगा। ये compound interest की खासियत है और इस जो ये कॉन्सेप्ट है इस पर काफी सारे सवाल बेस्ड होते हैं। ये जो कॉन्सेप्ट है इस पर सारे काफी सारे सवाल क्या रहते हैं, बेस्ड होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसने कहा कोई आ, कोई धनराशि है पंद्रह वर्षों में चक्रवृद्धि ब्याज की एक निश्चित दर पर स्वयं की दो गुनी हो जाती है। A sum of money double itself at certain rate of compound interest in fifteen years. ठीक है, ये कह रहा है कि कोई मूलधन है, कोई प्रिंसिपल है, वो पंद्रह वर्षों में डबल हो जाता है, तो इसने कहा उसको चार गुना होने में कितना समय लगेगा। ठीक है, तो हमने कहा ठीक है compound interest है तो ये तो बहुत आसान है कि प्रिंसिपल हमने मान लिया भाई एक रुपये, प्रिंसिपल कितना मान लिया एक रुपये, इस एक रुपये को पंद्रह वर्ष लग रहे हैं कितना होने में, दो गुना होने में, इसका मतलब इस एक का दो गुना कितना हो जाएगा, दो रुपये हो जाएगा। तो अगले पंद्रह वर्षों में अगर यही दर चलती रही तो अगले पंद्रह वर्षों में ये दो का भी दो ही गुना हो जाएगा और कितना आ जाएगा, चार। तो हमने देखा कहीं ना कहीं मूलधन का चार गुना तो आ ही गया आंसर। और ऐसा होने में कितने वर्ष लगे, हमने कहा देखो भाई पंद्रह वर्ष तो ये लगे हैं और पंद्रह ही वर्ष ये लगे हैं, तो कहीं ना कहीं कुल मिलाकर हमें कितने वर्ष लग गए हैं, तीस वर्ष लग गए हैं। चीजों का बिल्कुल ध्यान रखना है, छोटी छोटी बातें हैं, लेकिन ऐसा ये चक्रवृद्धि ब्याज में ही होगा।
अगर सेम सवाल अगर साधारण ब्याज में आता है तो वो कॉन्सेप्ट बिल्कुल बदल जाएगा, उसमें ऐसा पॉसिबल नहीं होगा, क्योंकि उसमें क्या था कि जो मूलधन था वो कांस्टेंट था, बार बार चेंज नहीं हो रहा है, ब्याज पर ब्याज नहीं लग रहा है, interest हमेशा क्या आ रहा है, बराबर आ रहा है। ऐसा केवल इसमें ही होगा चक्रवृद्धि ब्याज दर में, क्योंकि कहीं ना कहीं गुणा होती चली जाती हैं चीजें। ठीक है, तो बहुत आसान रहेगा। एक अगला सवाल और देखते हैं। देखो इसने कहा a sum of money double of itself at compound interest rate in ten year. दस वर्षों में कोई राशि डबल हो जाती है। हमने कहा मूलधन है कोई, हमने कहा एक रुपये मान लेते हैं, तो दस वर्षों में दस वर्षों में वो कितनी हो गई है भाई, डबल हो गई है। हमने कहा दो हो गई है, तो कितने वर्ष लगेंगे उसको आठ गुना होने में? हमने कहा ठीक है, अगले दस वर्ष में अगर मैं बात करूं तो यहां पर अगर ये एक से दो हुआ था, दो गुना हुआ, तो इसका भी दो गुना होगा, कहीं ना कहीं चार आ जाएगा। अगले दस वर्षों में मैं बात करूं तो इस इस चार का भी दो गुना हो जाएगा, आठ आ जाएगा, और कहीं ना कहीं आठ गुना ये मूलधन का हो ही गया है। ठीक है, अब यहाँ पर अगर मैं समय गिनूं तो मैं कहूंगा दस वर्ष ये लगे, यहाँ पर दस वर्ष ये लगे, दस वर्ष ये, तो टोटल मिलाकर कितने वर्ष लग गए आपको, टोटल तीस वर्ष लग गए, और यही आपका आंसर रहेगा। ठीक है, चीज़ों का बिल्कुल ध्यान रखना है, चीज़ें बहुत आसान हैं, अगर ज़्यादा पढ़ोगे तो टीचर बन जाओगे। ठीक है, मैं बार बार यही बात बोलता हूँ कि ज़्यादा पढ़ोगे तो टीचर बन जाओगे। आपको एग्जैक्टली वही पढ़ना है जो एग्जाम में आता है, और जिस लेवल के एग्जाम या जिस लेवल की कैलकुलेशन एग्जाम्स में आती है उसी लेवल को आपको ये पढ़ना है। ठीक है, इससे ज़्यादा हल्का नहीं पढ़ना है, इससे ज़्यादा भारी नहीं पढ़ना है, बिल्कुल सेम लेवल को मेंटेन करके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लगाते चलो, काम आसान होता चला जाएगा। ठीक है, चलो अगर मैं बात करूँ नेक्स्ट सवाल की, तो इसने कहा कि कोई मूलधन है वो दो हज़ार हो जाता है तीन वर्षों में और चौबीस सौ हो जाता है चार वर्षों में। ये बहुत अच्छा सवाल है। ठीक है, इसने कहा कि कोई मूलधन है, इस बार इसने गुणा करने की बात नहीं की कि इतना गुना हो जाता है, इसने कहा कोई मूलधन था वो तीन वर्षों में अगर मैं बात करूं तो दो हजार रुपये हो जाता है। तीन वर्षों में कितना हो जाता है, दो हजार रुपये हो जाता है, और वही प्रिंसिपल चार वर्षों में चौबीस सौ रुपये हो जाता है। ठीक है जी, अभी यहाँ पर ये सवाल बहुत आसान है क्योंकि हमें यहाँ पर क्या निकालना है, interest रेट निकालना है, सात चक्रवृद्धि ब्याज दर का, सालाना का interest रेट निकालना है, ब्याज दर निकालनी है। ठीक है, अब आपको क्या चीजें इसमें ध्यान रखनी है कि जब भी कोई प्रिंसिपल जितने समय में भी ये बनेगा अमाउंट बनेगी, और यही प्रिंसिपल दूसरे समय में ये अमाउंट बनेगी, तो आपको ये चेक करना है क्या इन दोनों अमाउंट के बीच में एक वर्ष का गैप है।
क्या एक वर्ष का गैप है? हमने कहा हाँ बिल्कुल, यहाँ पर यहाँ से तीन वर्ष लग रहे हैं और यहाँ से चार वर्ष लग रहे हैं, इसका मतलब इन दो अमाउंट में एक वर्ष का गैप है। अगर एक वर्ष का गैप है तो ये बहुत आसान सवाल हो जाता है। अगर एक वर्ष का गैप है तो ये सवाल बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर हमें interest सीधा सीधा निकालने को मिल जाएगा। कैसे? हमने कहा भाई ये जो चार सौ रुपये interest एक्स्ट्रा लगा होगा, ठीक है, वो इसी अमाउंट पर लगा होगा, क्योंकि इस अमाउंट में मूलधन भी पहले वाला इंक्लूड है और जो ब्याज मिला होगा वो भी इंक्लूड है। तो इसका मतलब यही हम मूलधन मान लेंगे। इसका मतलब ये है कि कितने रुपए ब्याज मिल रहा है, हमने कहा भाई चार सौ रुपये ब्याज मिल रहा है, और ये चार सौ रुपये ब्याज किस पर मिला होगा, ये इस वाली अमाउंट पर मिला होगा, कहीं ना कहीं दो हजार रुपये पर बना होगा, और गुना सौ कर दोगे तो आंसर आपका आ जाएगा। ठीक है, चार से पांच बार बीस और बीस से बीस बीस बार सौ, तो कहीं ना कहीं आंसर कितना आ जाएगा, बीस प्रतिशत आ जाएगा। आंसर आपका ये रहेगा। समझ पा रहे हो आप इस चीज को? अगर आपको ये ध्यान जरूर रखना है कि इसके और इसके बीच में एक वर्ष का ही गैप होना चाहिए। अगर ज्यादा वर्ष का गैप होगा तो वो मैं बताऊंगा आपको कैसे करना है। अभी के लिए अगर मैं बात करूं एक वर्ष का गैप है तो हमने कहा चार सौ रुपये का जो ब्याज एक्स्ट्रा आ रहा है यहाँ पर अमाउंट में, वो चार सौ रुपये का ब्याज जो वो दो हजार रुपये पर ही तो लगा होगा, क्योंकि ये दो हजार तो अमाउंट है जिसमें पिछला ब्याज और पिछला मूलधन सब कुछ इंक्लूड है। तो इसी दो हजार रुपये पर वो चार सौ रुपये का ब्याज लगा होगा एक साल में। ठीक है, तो यहाँ पर आपने निकाले बीस परसेंट आंसर है। बहुत आसान है चीजें। ठीक है, अगर मैं अगले सवाल की बात करूं तो यहाँ पर आप देखो नेक्स्ट, अब देखो अगर यहाँ पर एक साल का गैप नहीं है, इसने कहा देखो a sum of rupees invested at compound interest amount तो इतना, ठीक है, कोई प्रिंसिपल था, कोई प्रिंसिपल था कि भाई हमने सोलह हजार रुपये, ये प्रिंसिपल जो है वो अमाउंट हो गया है, ठीक है जी, अमाउंट हो गया है। कितने वर्षों में हो गया है ये, देखो कितना हो गया पहले तो ये देख लो, इक्कीस एक सौ साठ रुपये। ठीक है, सोलह हजार रुपये जो है वो इक्कीस एक सौ साठ रुपये हो गया है। ठीक है, इक्कीस एक सौ साठ रुपये हो गया है। कितने वर्षों में? दो वर्षों में। अगर यहाँ एक वर्ष होता, अगर यहाँ पर एक वर्ष होता तो मैं अंतर निकाल लेता, भाई इतना अंतर आया है और वो ब्याज जो है वो सोलह हजार रुपये पर मिला, गुणा सौ कर देते तो ब्याज प्रतिशत आ जाती। लेकिन यहाँ पर एक वर्ष नहीं है, यहाँ पर कितने वर्ष हैं, यहाँ पर कहीं ना कहीं दो वर्षों में ऐसा काम हुआ है। ठीक है, तो अब यहाँ पर हम कैसे करेंगे, समझो बात को। चलो जब भी इस तरह का सवाल आए, जब भी इस तरह का सवाल आए कि दो वर्षों में या तीन वर्षों में कोई प्रिंसिपल अमाउंट हो गया है या मतलब कोई मूलधन जो है वो मिश्र धन बन गया है, तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो इनको आप काट लो जितना ये कर सकता है, मतलब भाग कर लो एक दूसरे को, ठीक है। जितना भी ये भाग हो सकता है आप उतना कर लो, ठीक है। अगर मैं दो से काटूं इसको या चार से भी अगर मैं काटूं तो ये चार चौक सोलह और दो जीरो आ जाएंगे, और चार से काटें इक्कीस सोलह को तो चार पंजे बीस, ठीक है, एक बचा यहाँ पर ग्यारह, चार दूनी आठ और तीन बचा कहीं ना कहीं नौ आ गया, ठीक है। और जब ये कटना बंद हो जाए, जब ये कटना क्या हो जाए, बंद हो जाए, तो जितने वर्ष इसने दिए थे यहाँ पर, कितने वर्ष दिए थे, कितने वर्षों में हुआ था ये, दो, तो अगर दो वर्षों में हुआ होगा, अगर ये दो वर्षों में ऐसा हुआ होगा तो आपको क्या कर देना, वर्गमूल लगा देना है। अगर ये तीन वर्षों में हुआ होगा तो घनमूल लगा देना है, ठीक है जी। तो अगर दो वर्षों में हुआ होगा, दो वर्षों में हुआ होगा तो आपको क्या करना है, स्क्वायर रूट करना है। और अगर तीन वर्षों में हुआ होगा तो ये आपको क्या करना है, घनमूल करना है, मतलब क्यूब रूट करना है, ठीक है। पहले आप काटोगे इसको, जितना कट सकता है काटोगे, उसके बाद आपको ये काम करना है। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ ये दो वर्षों में हुआ है तो हमें क्या करना पड़ेगा, वर्गमूल करना पड़ेगा, स्क्वायर रूट करना पड़ेगा। तो चार सौ का जब वर्गमूल करोगे तो कहीं ना कहीं बीस रुपये आएगा, ठीक है। और यहाँ पर अगर पाँच सौ उनतीस का करोगे तो कहीं ना कहीं तेईस का वर्ग वर्गमूल है ये, ठीक है। तो पाँच सौ उनतीस का वर्गमूल करोगे तो तेईस आएगा, ठीक है। चलो अब यहाँ पर जब आपने कर लिया, जैसे ही आपने ये वर्गमूल लगाया ना, तो ये जो है एक साल के interest पर आ गया, एक साल के अनुपात पे आ गया कि एक साल में बीस से तेईस हुआ होगा, ठीक है। चलो अब हम क्या करेंगे, हमने देखा यहाँ पर कितने रुपए का ब्याज मिला, हमने कहा भाई देखो तीन रुपए का ब्याज मिल रहा है। यहाँ पर ये कितने का ब्याज मिल रहा है, तीन रुपए का ब्याज मिल रहा है। और ये तीन रुपए का ब्याज किस पर लगा होगा, मूलधन पर लगा होगा, मतलब बीस रुपए पर लगा होगा। और गुणा सौ कर दोगे तो आंसर आपका आ जाएगा बीस से पांच बार, मतलब कि आंसर है आपका पंद्रह प्रतिशत, ठीक है, पंद्रह प्रतिशत आंसर है ये रहा, ठीक है। दोबारा से समझो इस चीज को कि भाई सबसे पहले प्रिंसिपल है और अमाउंट है, आप लिख लो, ठीक है। कितने सालों में उसने बोला है, एक से ज्यादा सालों में बोला होगा, तो पहले आप इसको काट लो जितना कट रहा है। काटने के बाद आप क्या करोगे, जब कटना ये बंद हो जाएगा, जब किसी संख्या से नहीं कटेगा, तो आप उस पर जितने वर्ष का दिया होगा उतना वो मूल लगा दोगे। तो अगर दो वर्षों में लिया दिया गया तो वर्गमूल लगा लोगे, तीन वर्षों में दिया है तो घनमूल लगा दोगे। और लगाने के बाद ये जो वैल्यू आएगी, बस आप ये देख लेना कितने रुपए ब्याज है, ये मूलधन मान लेना और ये अमाउंट मान लेना कितना, एक साल का। तो हमने कहा एक अगर देखा जाए तो बीस से तेईस हुआ है, तीन रुपए का interest मिल रहा है, बीस रुपए पर गुणा सौ कर दोगे तो कहीं ना कहीं आपका आंसर आ जाएगा पंद्रह परसेंट का। बहुत आसान है, एक साल का आपने समझ लिया, और अगर एक से ज्यादा साल का अगर दिया है तो इस तरह से आपको ये करना है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, इसने कहा चौसठ सौ रुपये है, ठीक है, अगर चक्रवृद्धि ब्याज दर पे अगर सालाना चले हम तो सात हज़ार छप्पन रुपये हो जाते हैं, कितने में, दो वर्षों में। तो आपको बताना है भाई interest रेट क्या है। बहुत आसान सवाल फिर से कि भाई प्रिंसिपल लिख लो पहले तो, और यहाँ अमाउंट लिख लो। प्रिंसिपल कितना बोला है, चौंसठ सौ रुपये बोला है, ठीक है, और अमाउंट कितना हो गया, सात हजार छप्पन रुपये हो गया है, और समय कितना दिया गया है, दो वर्ष दिए गए हैं, ठीक है जी। तो हम क्या करेंगे यहाँ पर, अगर ऐसा दिया गया है पहले तो आप इसको, अब सबसे पहले आप क्या करोगे, काट लोगे इनको, जितना कटता है मतलब डिवाइड कर लोगे इनको, भाग कर लोगे। तो हमने कहा कि अगर ये चार से काटे हम तो चार से ये चार से सोलह बार जाएगा, ठीक है, और दो जीरो आ जाएगी, ठीक है। अगर यहाँ पर काटें इसको चार से तो चार एकम चार जाएगा, तीन बचे चार सत्ते अट्ठाईस जाएगा, दो बचे दो और पाँच पच्चीस, ठीक है, चार छिक चौबीस जाएगा और चार चौक चौंसठ जाएगा, ठीक है। अगर और हम इसको काटें चार से, चार से कट जाएगा अभी भी, चार से काटे तो कहीं ना कहीं चार सौ आएगा, चार से काटे तो चार तीया बारह, नहीं चार चौक सोलह, चार चौक सोलह और चार एकम चार, तो कहीं ना कहीं ये चार सौ और चार सौ इकतालीस आ गया है, ठीक है। जब ये कटना बंद हो जाए, अब ये कटना बंद हो गया है, अब ये कटना क्या हो गया, बंद हो गया है, तो दो वर्ष दिए गए हैं, तो हमने कहा इस पर क्या करेंगे हम, वर्गमूल लगा देंगे, और वर्गमूल लगाओगे तो ये बीस का वर्गमूल आ, बीस का वर्ग था ये चार सौ और ये इक्कीस का वर्ग था, ठीक है जी। क्या आ जाएगा ये बीस का और इक्कीस का। तो हमने देखा कितना ब्याज मिल रहा है, हमने कहा एक रुपये ब्याज मिल रहा है वो, और वो ब्याज किस पर मिल रहा होगा, बीस रुपए पर मिल रहा होगा, और गुणा करोगे तो गुणा करोगे तो क्या आ जाएगा आपका ये, ठीक है, एक रुपये का ब्याज मिल रहा है किस पर, बीस रुपए पर मिल रहा है, तो गुणा करोगे सौ से तो आंसर आ जाएगा आपका कितना, पाँच परसेंट, पाँच प्रतिशत का आपको ये ब्याज मिल रहा होगा, और आंसर ऑप्शन नंबर डी रहेगा, ठीक है। ध्यान रखना है, सबसे पहले काटना है, उसके बाद अगर जब कटना बंद हो जाए तो उतना ही घनमूल या वर्गमूल लगा लो जितने वर्ष थे, ठीक है, बस आंसर आ जाएगा आपका। यहाँ पर देखोगे जैसे एक रुपए का ब्याज मिला और वो एक रुपए का ब्याज किस पर कटा होगा, बीस रुपए पर, तो बस आंसर आ जाएगा, सौ से गुणा कर लेना। अब देखो यहाँ पर इसने फिर से वही सवाल कहा कि भाई एट what will बारह पाँच सौ रुपये जो है चौदह हजार पैंतालीस रुपये हो जाएंगे दो वर्षों में, ठीक है। तो हमने कहा ठीक है ये प्रिंसिपल है और ये अमाउंट है, प्रिंसिपल है बारह पाँच सौ और ये है चौदह जीरो पैंतालीस अमाउंट, कितने वर्षों में, दो वर्षों में। पहले हम इसको काट लेते हैं जितना कटेगा, उसके बाद हम इसकी वैल्यू कैलकुलेट कर लेंगे, ठीक है। अगर इसको मैं काटूं पाँच से तो हमने कहा पाँच पाँच से जाएगा ये पच्चीस सौ बार। अगर इसको पाँच से काटें तो पाँच दूनी दस, ठीक है, पाँच अट्ठे चालीस, ठीक है, जीरो और पाँच निम पैंतालीस, तो अट्ठाईस सौ नौ, और ये आगे कटेगा भी नहीं, ठीक है। अब इस पर क्या करेंगे हम, स्क्वायर रूट लगा देते हैं, स्क्वायर रूट लगा देते हैं क्योंकि दो वर्ष की बात की गई है।
अगर तीन वर्ष होते तो घनमूल लगा देते। तो पच्चीस सौ का अगर वर्ग करोगे, वर्गमूल करोगे तो पाँच आ जाएगा पच्चीस का और दो जीरो का आएगा पचास, पचास आ गया। और यहाँ पर ये कितना आ जाएगा, ये तिरपन का है, क्योंकि पचास कहीं ना कहीं नौ आ रहा है आखिर में, तो नौ कैसे आएगा, तीन तिया नौ ही आएगा, और पच्चीस सौ से जस्ट ऊपर ही है ये, ठीक है, ज़्यादा दूर नहीं है, तो तिरपन हो गया। तो यहाँ पर कितना अंश, कितना रुपए interest आ रहा है, हमने कहा भाई तीन रुपए का interest आ रहा है। कितना आ रहा है, तीन रुपए का interest आ रहा है, और वो किस पर आ रहा है भाई, पचास रुपए पर आ रहा है। तो गुणा सौ कर दोगे तो आंसर कितना आ जाएगा, पचास दूनी, तो इसका मतलब आंसर है आपका छः परसेंट। ठीक है, ध्यान रहेगा छः परसेंट आपका आंसर है कि भाई देखो ये जो तीन रुपए का interest आ रहा है ये पचास रुपए पर कैलकुलेट हो रहा है, और आप गुणा करोगे सौ से तो कहीं ना कहीं ये प्रतिशत में बदल जाएगा। ठीक है, तो चीज़ें बहुत आसान हैं, करते रहोगे तो चीज़ें आसान रहेंगी। चलो नेक्स्ट चलते हैं। इसने कहा at what rate will the sum of rupees amount to इतना इन थ्री इयर्स। इस बार थ्री इयर्स की बात की गई है कि प्रिंसिपल जो है पंद्रह छः सौ पच्चीस है और अमाउंट जो है वो इक्कीस नौ सौ बावन है। अमाउंट जो है वो क्या है, इक्कीस नौ सौ बावन है, और आपको क्या निकालना है, interest रेट निकालना है कंपाउंडेड एनुअली। ठीक है, अब अगर यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर देखो कटेगा नहीं है किसी से भी। अगर मैं बात करूँ ये नौ और ये तीन और ये सात, ये तीन से नहीं कट रहा है, ये नहीं, ठीक है, ये अगर बात करें तो बारह, ये भी नहीं कट रहा तीन से, तो कहीं ना कहीं पहली बात तो ये छह सौ पच्चीस है आखिरी में, तो कहीं ना कहीं ये किसी का तो वर्ग वो घन है, ये कहीं ना कहीं ये किसी का क्यूब है। ठीक है, तो हम यहाँ पर सीधा ही क्यूब क्यूब रूट निकाल लेंगे क्योंकि निकल जाएगा, क्योंकि पंद्रह छः सौ पच्चीस जो है वो कि ना किसी ना किसी संख्या का ये घन है। चलो तीन वर्षों में बात की है कि तो जब ये नहीं कट रहा है तो यहीं पर हम इसका घनमूल कर देंगे। ठीक है, अगर बात करें कैसे, तो हमने कहा इसका तीन का आप कर लो। ठीक है, अगर यहाँ पर पाँच है तो पाँच का घन, पाँच इस इकाई अंक का आप घन करो। अगर देखो अगर किसी का भी मान लो, अगर पंद्रह छः सौ पच्चीस का, अगर पंद्रह छः सौ पच्चीस का आपको घनमूल करना है तो पहले पिछली तीन संख्याओं का आप समूह बना लो, ग्रुप बना लो, और उस आखिरी अंक का आप घन कर दो। इस आखिरी अंक का क्या कर दो, घन। तो हमने कहा पांच का घन एक सौ पच्चीस होता है, तो एक सौ पच्चीस का इकाई अंक लिख लो पांच। ठीक है, यूनिट डिजिट लिख लो आप उसकी पांच। रही बात ये जो पंद्रह है, ये जो पंद्रह है, ये पंद्रह आप पता करो कि किस किस के क्यूब के बीच में है ये पंद्रह। हमने कभी तीन का जो दो का जो घन है, दो का जो घन है या दो का जो क्यूब है वो आठ होता है, और तीन का क्यूब जो है वो सत्ताईस होता है। तो कहीं ना कहीं आठ और सत्ताईस के बीच में, ठीक है, आठ और सत्ताईस का मतलब दो के और तीन के घन के बीच में, तो जो भी छोटी संख्या है वो लिख लो। इसका मतलब ये पच्चीस का घन है। ठीक है जी, पच्चीस का घन है।
पाँच का क्यूब किया एक सौ पच्चीस, उसका इकाई अंक ले लिया, और ये पंद्रह का जिस जिसके बीच में मान लो दो और तीन के घन के बीच में है, तो इसका मतलब छोटी संख्या यहाँ लिख लो आप, ठीक है, इतना आ जाएगा। अब अगर मैं बात करूं इक्कीस नौ सौ बावन, ये किसका घन है, इक्कीस नौ सौ बावन, तो हमने कहा पीछे से तीन अंकों का ग्रुप बनाया, इस दो का घन कर दिया, दो का दो दूनी चार, चार दूनी आठ, तो आठ आ गया। और रही बात इक्कीस की, अगर मैं इक्कीस की बात करूं तो ये जो इक्कीस है ये किस किस का घन के बीच में है, हमने कहा भाई दो का घन होता है आठ और तीन का घन होता है सत्ताईस, तो कहीं ना कहीं इक्कीस जो है वो दो के और तीन के घन के बीच में है, तो उसकी छोटी संख्या ले लो, मतलब दो, इसका मतलब ये अट्ठाईस का घन था, ठीक है, इतना आ जाएगा आपके पास, ठीक है। अगर मैं बात करूं यहाँ पर interest कितना है, हमने कहा तीन रुपए का interest आया, लेकिन वो interest किस पर लगा, पच्चीस रुपए पर, गुणा सौ करोगे तो आंसर आ जाएगा पच्चीस चौक सौ और तीन चौक बारह, ठीक है जी, बारह परसेंट की वैल्यू है आपकी, इसमें आंसर आ जाएगा, ठीक है। घनमूल आपको सीखना पड़ेगा, एक वीडियो एक अलग से मैं बना दूंगा जिसमें स्क्वायर स्क्वायर कैसे करते हैं संख्याओं को, और स्क्वायर रूट कैसे करते हैं, क्यूब कैसे करते हैं, क्यूब रूट कैसे करते हैं, मतलब अगर मैं कहूँगा वर्ग या वर्गमूल, घन या घनमूल कैसे निकालते हैं, ये सब चीज़ें मैं थोड़ा सा एक वीडियो आपके सामने रखूंगा, ठीक है, उससे आप चीज़ें काफ़ी सीख पाओगे। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। A sum invested at compound interest amount to seventy-eight hundred in three years and eleven to thirty-two in five years. What is the rate percent? देखो फिर से वैसे ही सवाल है बिल्कुल, लेकिन यहाँ यहाँ पर आप देखोगे इसमें क्या कहा है कि प्रिंसिपल कोई है, इसने कहा ये जो है तीन वर्षों में अठहत्तर सौ रुपये हो गया है, ये जो प्रिंसिपल है तीन वर्षों में अठहत्तर सौ हो गया है, और यही प्रिंसिपल पांच वर्षों में ग्यारह हजार दो सौ बत्तीस रुपये हो गया है। इसका मतलब क्या है इनके और इनके बीच में एक ईयर का डिफरेंस है? नहीं। अगर यहाँ पर एक साल का डिफरेंस होता तो ये पहले वाले सवाल के जैसा हो जाता, जैसा भी एक थोड़ी देर तीन चार क्वेश्चन पहले हमने किया था, ठीक है। लेकिन यहाँ पर अब कितने वर्ष का अंतर है, दो वर्ष का अंतर है। अगर यहाँ दो वर्ष का अंतर है तो इसका मतलब अब हमें यहाँ पर वही स्क्वायर रूट करना पड़ेगा, ठीक है, लेकिन पहले कटना पड़ेगा एक दूसरे को। तो यहाँ पर अगर अठहत्तर सौ अठहत्तर सौ और ग्यारह हजार दो सौ बत्तीस को अगर मैं काटूं तो यहाँ पर अगर मैं काटूं तो चार से काट सकते हैं। चार से अगर काटोगे तो कहीं ना कहीं चार एक कम चार, ठीक है, चार नेम छत्तीस और ये पाँच शून्य, ये कहीं ना कहीं उन्नीस सौ पचास आ जाएगा। अगर मैं बात करूं आगे की तो अगर इसको चार से काटोगे तो चार दूनी आठ, ठीक है जी, चार दूनी आठ, चार अट्ठे बत्तीस और जीरो, ये आठ आ जाएगा, ठीक है जी। और अगर और काटें तो तेरह से ये कट सकता है डायरेक्टली, तेरह से ये कट सकता है। देखो तेरह से कट जाएगा, तेरह पंजे पैंसठ, सॉरी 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 तेरह एकम तेरह और छः बचे, तेरह पंजे पैंसठ और ये जीरो, ठीक है, डेढ़ सौ। तेरह से काटोगे तो तेरह दूनी छब्बीस, ठीक है, दो बचे यहाँ पर, तेरह एकम तेरह और यहाँ पर बचे सात और यहाँ पर तेरह छः अठहत्तर आ जाएगा। और अगर काटे हम दो से, ठीक है, दो से काट लेते हैं, दो से अगर इसको काटें तो यहाँ पर आ जाएगा पिछहत्तर, दो से इसको काटें तो एक सौ एक सौ आठ आ जाएगा, ठीक है। तीन से अगर इसको काटें तो ये पच्चीस आ जाएगा और तीन से आ जाएगा ये छत्तीस। तो कहीं ना कहीं पच्चीस और ये छत्तीस, कहीं ना कहीं इसी का हमें क्या करना पड़ेगा, दो साल का है तो स्क्वायर रूट करना पड़ेगा। तो हमने कहा अगर मैं यहाँ पर स्क्वायर रूट लगा दूं, यहाँ पर स्क्वायर रूट लगा, लगा, लगा दूं तो पाँच से ये कितना हो जाएगा छः, पाँच रुपये मूलधन आ जाएगा और छः रुपये क्या आ जाएगा मिश्रधन, मतलब अमाउंट। तो एक रुपये का ब्याज आ रहा है और वो किस पर आ रहा है, पाँच रुपये पर, गुणा करोगे सौ से तो आंसर आ जाएगा कितना, बीस परसेंट। और इसका मतलब आंसर जो है आपका बीस परसेंट रहेगा, ठीक है। इसको इसी तरीके से करना है, बहुत आसान रहेगा, बस आपको ईयर का डिफरेंस जरूर देखना। अगर एक साल का डिफरेंस है तो वो बिल्कुल सिंपल interest की तरह रहेगा, अगर एक साल से ज़्यादा है तो कहीं ना कहीं वो आपको स्क्वायर रूट या क्यूब रूट आपको ये करना पड़ेगा। ज़्यादातर स्क्वायर या क्यूब के ही क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, at what rate percent per annum will seventy two hundred rupees seven nine three eight in one year. देखो बहुत अच्छा, देखो अब यहाँ पर प्रिंसिपल जो है इसने कहा कि ये सात बहत्तर सौ हो जाता है कितने वर्षों में भाई, एक साल में, नहीं सॉरी, इसने कहा कि प्रिंसिपल जो है वो बहत्तर सौ रुपये है और वो एक साल में कितना हो जाता है, seven nine seven nine three eight हो जाता है। एक ही साल की बात कर रहा है, इसका मतलब एक साल की बात कर रहा है तो हमें स्क्वायर रूट या क्यूब रूट तो निकालने की जरूरत नहीं है क्योंकि एक साल है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, सीधा सीधा देखेंगे कितने रुपए का interest आ रहा है। लेकिन ध्यान रखो इसने interest, ये जो interest करा है ये इसने हाफ ईयरली करा है, ठीक है। हाफ ईयरली का मतलब है interest एक बार कैलकुलेट नहीं हुआ होगा, हाफ एक साल में दो हाफ ईयर आएंगे, इसका मतलब कहीं ना कहीं दो दो बार टू टाइम्स ये interest कैलकुलेट हुआ होगा, एक बार प्रिंसिपल पर और फिर interest पर interest भी दिया गया होगा। इसका मतलब अब हमें यहाँ पर स्क्वायर रूट करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि अगर ये हाफ ईयरली ना होता और एक साल होता फिर तो ये हमारा आसान हो जाता, लेकिन यहाँ हाफ ईयरली है, इसका मतलब ये जो ये जो interest क्रिएट हुआ होगा, मतलब कहने का मतलब ये है हाफ ईयरली में जो बहत्तर सौ है इस पर interest लगा होगा, इस पर interest लगा होगा छह महीने छह महीने और इस पर interest लगा होगा, तो कहीं ना कहीं interest दो बार कैलकुलेट हो रहा है, दो छह महीने में हो रहा है। तो इसका मतलब यहाँ पर हमें ये स्क्वायर रूट करना पड़ेगा, दो टाइम है, इसका मतलब ईयर हमें टाइम डबल करना पड़ता है, ठीक है, इसलिए इस इस तरह से होगा। अब हम इसको पहले काट लेते हैं, काटने के बाद जो आंसर आएगा वो हम देख लेंगे, ठीक है। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर दो से काट लेते हैं तो ये आएगा कितना, छत्तीस सौ। दो से काटोगे तो तीन से छः और तीन निम अट्ठारह और एक छः, और यहाँ पर आ जाएगा कितना, छः और ये नौ, ठीक है जी। तीन तिया दो तिया छः, अट्ठारह, एक बचा छः और यहाँ पर एक बचा हमारे पास नौ, ठीक है। इतना आ रहा है हमारे पास। अगर और काटना चाहें वैसे कट सकता है हमारे पास, ठीक है। तीन से काट लेते हैं, नौ से भी कट जाएगा। नौ से अगर काटे तो चार सौ, नौ से अगर काटे नौ चौक छत्तीस, नौ चौक छत्तीस और नौ एकम नौ, ठीक है। तो चार सौ चार सौ इकतालीस आ गया। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, स्क्वायर रूट लगाएंगे। क्यों लगाएंगे, क्योंकि भाई हाफ ईयरली था, हाफ ईयरली इसका मतलब एक साल में दो बार interest कैलकुलेट हुआ होगा, इसलिए यहाँ पर दो बार लगा रहे हैं हम यहाँ पर। तो ये आ जाएगा बीस और ये आ जाएगा इक्कीस। एक रुपये का interest कैलकुलेट हो रहा है कितने पर, बीस रुपये पर, गुणा सौ कर दोगे तो पाँच परसेंट इसका आंसर आ जाएगा। ये रहा आंसर पाँच परसेंट, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। ध्यान रहेगा इसका आपको, ठीक है। अगर इस तरह से करोगे, ध्यान रखोगे हाफ ईयरली का, तो गलती होने के चांसेस कम रहेंगे। अगर ये ईयरली होता और यहाँ पर केवल आ, मतलब ये interest एक साल में कैलकुलेट होता, तो फिर आपको ये स्क्वायर रूट लगाने की जरूरत नहीं थी। एनुअली में कभी भी लगाने की जरूरत नहीं होती है, ठीक है। लेकिन हाफ ईयरली तो आपको ये देखना पड़ेगा interest कितनी बार कैलकुलेट है, जितनी बार interest कैलकुलेट हुआ होगा उतनी बार आपको ये रूट या स्क्वायर रूट या क्यूब रूट लगाना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। देखो, A sum of rupees three seventy five when invested at आठ परसेंट, ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, कंपाउंडेड एनुअली, ठीक है, अमाउंट्स टू सोलह सात सौ सड़सठ आफ्टर टू इयर्स। इसने कहा कि कोई अमाउंट, कोई प्रिंसिपल है भाई चौदह सात चौदह तीन सौ पचहत्तर और वो सोलह सात सौ सड़सठ हो जाता है दो वर्षों में, ठीक है, एनुअली के हिसाब से। तो आपको आर की वैल्यू मतलब रेट आपको पता करना है, ठीक है। अगर मैं बात करूं प्रिंसिपल की, अगर मैं बात करूं प्रिंसिपल कितना है भाई आपका चौदह तीन सौ पिछहत्तर है और अमाउंट कितनी हो जाती है आपकी सोलह सात सौ सड़सठ हो जाती है, ठीक है। ये दो साल का बोला गया, अगर एक साल का होता तो फिर सीधा हम interest निकाल के प्रिंसिपल पर कैलकुलेट कर लेते, लेकिन यहाँ पर दो साल का दो साल का डिफरेंस है यहाँ पर इनके बीच में, तो कहीं ना कहीं हमें पहले ही काटनी पड़ेगी वैल्यू और उसके बाद हमें इनकी मतलब कहीं ना कहीं हमें फिर इसको रूट लगाना पड़ेगा, क्योंकि दो साल की बात कर रहा है तो स्क्वायर रूट तो हमें लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो पहले काट लेते हैं, क्या ये तीन से कटेगा? हमने कहा तीन से सात और पाँच बारह, बारह और तीन पंद्रह, पंद्रह और पाँच नहीं बीस नहीं आएगा, तीन से नहीं कटेगा। सात से सात, सात दूनी चौदह, सात पंजे पैंतीस और यहाँ पर नहीं, फिर से नहीं कटेगा ये, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये तेरह से तेरह एकम तेरह, तेरह एकम तेरह, तेरह एकम तेरह नहीं कटेगा भैया, तो कहीं ना कहीं तेईस से काट लेंगे, तेईस से काटते हैं, ठीक है। देखो तेईस से काट लेते हैं, चौदह तीन सौ पिचहत्तर को अगर मैं तेईस से भाग करूं, ठीक है जी, तेईस से भाग करूं तो तेईस को अगर मैं छः से भाग करता हूं, लगभग तेईस को छः से भाग करता हूं तो तेईस छिक कर, कर करोगे तो तीन छिक अट्ठारह और दो छिक बारह और एक तेरह, तो एक सौ अड़तीस रुपये आएगा, ठीक है। अगर डिफरेंस माइनस करोगे तो कहीं ना कहीं तीन और दो पाँच, पाँच आ जाएगा और ये आएगा सत्तावन, ठीक है।
तेईस दूनी अगर करोगे तो तेईस दूनी आएगा छियालीस, तेईस दूनी कितना आएगा छियालीस आएगा, और यहाँ पर बचेगा एक और एक और ये आ जाएगा कितना पाँच। तो तेईस को आप इस बार पाँच से गुणा करके देखो, क्योंकि कहीं ना कहीं यूनिट डिजिट पाँच आनी चाहिए। तो तेईस पंजे पंद्रह, तेईस पाँच दूनी दस और एक ग्यारह, ठीक है, कहीं ना कहीं ये तेईस छः सौ पच्चीस बार जा रहा है, छः सौ पच्चीस बार कंफर्म है, ये तेईस से कट गया। ठीक है, अगर इसको काटें सोलह सात सौ सड़सठ को अगर मैं तेईस से भाग करूं, ठीक है जी, तो तेईस से अगर मैं भाग करूं तो कितना बार ये देखो छः सात बार जाना चाहिए। ठीक है, तेईस से सात बार, तीन सत्ते इक्कीस, दो दो सत्ते चौदह, पंद्रह सोलह, ठीक है जी, बिल्कुल सात बार जाएगा, वन सिक्सटी वन। यहाँ पर बचे हमारे पास छः और यहाँ पर छः, तो तेईस को आप दो से तीन तीन बार गुना कर लो, तीन तीन नौ, तीन दूनी छः, कहीं ना कहीं नहीं ज़्यादा जा रहा है, तो तेईस दूनी आप कहीं ना कहीं कितना आ जाएगा छियालीस आ जाएगा, तेईस दूनी कितना आ जाएगा छियालीस आ जाएगा आपके पास, और ये आ जाएगा कितना बीस बचा, और यहाँ पर आ जाएगा सात। ठीक है, अब ये सात कैसे आ सकता है, देखो यहाँ पे मुझे लगता है नौ बार जाएगा और नौ बार ही आ जाएगा, क्योंकि तीन तीन निम सत्ताईस, दो बचे, दो दो निम अट्ठारह, उन्नीस और बीस। ठीक है, बिल्कुल ठीक है, यूनिट डिजिट के साथ हमने मैच कर लिया, तो ये कितना आ गया सात सौ उनतीस, कितना आ गया ये सात सौ उनतीस। ठीक है, ये आपने डिवाइड कर लिया, अब हमारा काम यहाँ पर खत्म हो गया। तो तेईस से कटा था हमारा, अब यहाँ पर देखो कहीं ना कहीं ये कटने के बाद इतना आ गया। अब हमारे पास ये कहीं ना कहीं स्क्वायर हो सकते हैं। अगर मैं इसका स्क्वायर रूट करता हूँ, दो साल की कह रही है, ठीक है, देखो दो साल का ही बोल रहा है, हाँ, तो ये कितना आ जाएगा, ये ये कहीं ना कहीं पच्चीस का क्यूब स्क्वायर रूट है। ठीक है, स्क्वायर रूट करोगे तो पच्चीस आ जाएगा, और इसको स्क्वायर रूट करोगे तो कहीं ना कहीं सत्ताईस आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर जब आप देखोगे तो दो रुपये का interest आ रहा है, कितने रुपए पर, पच्चीस रुपए पर, गुणा सौ करोगे तो कहीं ना कहीं आपका आंसर है पच्चीस चौक सौ और दो चौक आठ परसेंट का आंसर है ये आंसर। ठीक है, तो इस तरीके से आपको ये करना है, ध्यान रखना है चीज़ों का, बिल्कुल बहुत आसान है चीज़ें। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर अगर आए हम, तो इसने कहा कि a sum invested at compound interest amount तो इतना इन चार साल और चौरासी सौ इन पाँच साल। इसने कहा कोई प्रिंसिपल है वो आठ हज़ार रुपये हो जाता है चार वर्षों में, और वही प्रिंसिपल पाँच वर्षों में अगर मैं बात करूं तो चौरासी सौ रुपये हो जाता है। ठीक है जी, अब आप फिर से वही देखो, क्या इनके बीच में एक साल का गैप है? हमने कहा बिल्कुल एक ही साल का गैप है, यहाँ से यहाँ तक चार है, यहाँ से यहाँ तक पाँच है, तो इसका मतलब अब कहानी थोड़ा सा आसान है। अब कहानी क्या है, थोड़ी सी आसान है। ठीक है, तो अब देखो इसने कहा कि भाई interest बताओ, और इसने ये भी पूछा है कि सेम सम पर अमाउंट कितना होगा छठे साल में। ठीक है, तो अब यहाँ पर देखो कहानी थोड़ी सी अलग है, या तो हम interest रेट निकाल लें, फिर इस पर interest कैलकुलेट कर लें एक साल का और, ठीक है, नहीं तो अनुपात से भी काम हो सकता है, लेकिन हम देखते दोनों मेथड से बता देते हैं। ठीक है, अगर मैं यहाँ पर बात करूँ एक साल का interest, तो हमने कहा भाई इस आठ हज़ार पर इतने चार सौ रुपये का interest है, चार सौ रुपये का interest है आठ हज़ार पर, और मैं ये कहता हूँ भाई सौ से गुना करोगे तो चार से दो जीरो से दो जीरो, एक जीरो से एक जीरो, यहाँ पर चार से दो बार आठ, दो से पाँच, इसका मतलब पाँच परसेंट का interest लग रहा है हर बार। तो इस पे भी अगले साल एक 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 बार अगर मैं कैलकुलेट करूँ तो यहाँ पर भी आपको कितना परसेंट interest देना पड़ेगा, पाँच परसेंट। तो इस चौरासी सौ का पाँच परसेंट आपको देना पड़ेगा। तो चौरासी सौ का पाँच परसेंट कितना होता है भाई, हमने कहा भाई देखो चार पंजे बीस, पाँच अठे चालीस और चार सौ बीस रुपये interest देना पड़ेगा। कितना देना पड़ेगा, चार सौ बीस। जब चार सौ बीस उसमें ऐड करोगे तो आठ हजार आठ सौ बीस रुपये आ जाएगा और आंसर क्या आ जाएगा, ये रहा। ठीक है, एक तरीका तो ये है कि पहले आपने interest निकाल लिया और interest रेट निकालने के बाद आपने फिर उतना ही interest अगले अगले अमाउंट पर दे दिया, तो छः साल पूरे हो जाएंगे। इसका मतलब एक साल बाद का interest आ जाएगा, अमाउंट आ जाएगी आठ हज़ार आठ सौ बीस। लेकिन एक तरीका और हो सकता है कि मैंने आपको कहा था कि अगर इनके और इनके बीच में अगर यहाँ पर टाइम पीरियड एक है तो यहाँ पर भी एक छठे साल के निकालने के लिए यहाँ पर भी तो टाइम पीरियड एक ही आएगा। ठीक है, इनका पहले का भूल जाओ, यहाँ इनके बीच में और इनके और इसके बीच में भी अमाउंट जो है मतलब अनुपात जो है वो सेम रहना चाहिए। ठीक है, इसका मतलब इनका जो अनुपात है वही इन दोनों का अनुपात रहना चाहिए। तो अगर मैं इसकी अनुपात निकाल लेता हूँ यहाँ पर, ठीक है, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गई और चार से काटने के पर चार से ये दो बार, चार से ये इक्कीस बार, इसका मतलब कहीं ना कहीं बीस से इक्कीस हो गया। इसका मतलब अगर ये अनुपात बीस से इक्कीस है तो ये भी तो बीस से इक्कीस ही होना चाहिए। मैंने कहा था ना जब पहले सवाल में एक से तीन हुआ है तो यहाँ पर भी एक से तीन होना चाहिए, ये बीस से इक्कीस हुआ है तो यहाँ पर भी बीस से इक्कीस होना चाहिए। तो इसका मतलब बीस का मान चौरासी सौ है, बीस का मान कितना है, चौरासी सौ है, और आपको किसका मान निकालना है, इक्कीस का मान निकालना है। तो चौरासी सौ भाग हो जाएगा किससे, जिसका ये वैल्यू है, और जिसकी वैल्यू निकालनी है उससे गुणा कर दो। ठीक है, ये आ जाएगा आपके पास बीस, जीरो से जीरो कट गया, दो से काटोगे तो चार, दो और शून्य। ठीक है, अब आप इसको गुणा करोगे तो कहीं ना कहीं आठ हजार आठ सौ आठ हजार आठ सौ बीस रुपये आएगा। ठीक है, इस तरीके से भी कर सकते हैं तो आठ हजार आठ सौ बीस। लेकिन अगर रेट रेट ज़्यादा आसान है तो रेट रेट की तरीके से ले लेके चल सकते हो कि भी ये रेट है तो इसका भी आपने वही रेट निकाल दिया। ठीक है, बात दोनों की सेम है कहीं ना कहीं, क्योंकि ये भी तो पाँच परसेंट का interest लग रहा है तो यहाँ पर भी पाँच परसेंट का interest लग रहा है। ठीक है, तो इस तरीके से आप कर सकते हो, या तो interest रेट निकाल लो, ज़्यादा आसान रहेगा। ठीक है, या अनुपात से लेके चल सकते हो, दोनों ही तरीके से आप इसको लेके चल सकते हो। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, the interest compounded annually on the sum of rupees three two four zero after two years is इतना। इसका मतलब इसने interest बता ही दिया है कि कोई प्रिंसिपल है, ठीक है, वो है तीन हजार दो सौ चालीस रुपये, दो साल बाद दो साल बाद उसको इतना interest मिलेगा, तो रेट पता करना है। अब रेट पता करने के लिए तो हमारे पास प्रिंसिपल और अमाउंट होना चाहिए, अगर एक से ज़्यादा का दिया हुआ है ईयर का डिफरेंस है, तो ये अगर मैं इसमें ऐड कर दूं तीन हजार दो सौ चालीस रुपये में, अगर मैं इसका interest तीन सौ सत्तर रुपये ऐड कर दूं तो ये कहीं ना कहीं तीन हज़ार छः सौ दस रुपये आएगा। ठीक है, तीन हज़ार छः सौ दस रुपये आएगा। ठीक है, तीन हज़ार दो सौ चालीस में अगर मैं ऐड कर रहा हूँ तो ये तीन हज़ार छः सौ दस रुपये आएगा। तो इसका मतलब ये क्या है, अमाउंट। अब हमें interest निकालना है, सबसे पहले तो इनको काटना पड़ेगा, सबसे पहले तो इनको काटना पड़ेगा और फिर हमें और कुछ कटेगा नहीं तो स्क्वायर रूट लगाने हैं, क्योंकि दो साल की बात है। तो, तो ये कितना स्क्वायर है, अट्ठारह का, ये कितने का है, उन्नीस का। ठीक है, ये आसान हो गया हमारे लिए काम। तो अब हमने देखा कि भाई ये अट्ठारह रुपये से उन्नीस रुपये हुआ है, इसका मतलब एक रुपये का interest मिल रहा है कितने पर, अट्ठारह रुपये पर। गुणा कर दोगे सौ से तो आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, अब अगर इसको काट दें हम तो हमने कहा भाई दो से काट लो नौ बार और ये पचास, पचास बटे नौ का मतलब है पाँच पॉइंट पाँच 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 पाँच। ठीक है, इसका मतलब इसको क्या लिख सकते हैं, पाँच पॉइंट पाँच छः परसेंट। तो आंसर क्या आ जाएगा, पाँच पॉइंट पाँच छः परसेंट, इसका ये करेक्ट आंसर रहेगा। ठीक है, चीज़ें बहुत आसान है, बस आपको कॉन्सेप्ट समझना है। जितनी मैं बातें बोल रहा हूँ उनका ध्यान रखना है, एक साल का दो साल का जो भी मैं डिफरेंस की बात कर रहा हूँ उन पर ध्यान दो बार बार, मैं एक ही बात को बार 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 बोले जा रहा हूँ। ठीक है, चलो यहाँ पर एक क्वेश्चन है, एक सम है जो सात हज़ार पाँच सौ रुपये हो जाता है चार वर्षों में। ठीक है, इसका मतलब प्रिंसिपल जो है वो सात हज़ार पाँच सौ बासठ रुपये हो जाता है कितने वर्षों में, चार वर्षों में। और वही प्रिंसिपल आठ पाँच वर्षों में, वही प्रिंसिपल पाँच वर्षों में आठ हज़ार चार सौ उनसठ दशमलव चार चार हो जाता है। ठीक है, अब हम फिर से वही बात कर रहे हैं, क्या इन दोनों के बीच में एक साल का डिफरेंस है? हमने कहा हाँ, अगर एक साल का डिफरेंस है और हमें रेट निकालना है तो निकाल सकते हैं सीधा। देखो interest कितना मिल रहा है, माइनस कर लेते हैं। ठीक है जी, आठ चार छः नौ दशमलव चार चार में से माइनस कर लो कितना, सात पाँच छः दो। ठीक है, तो दशमलव चार चार और नौ में से दो गए सात, और यहाँ पर जीरो, और यहाँ पर बचेगा कितना, चार और नौ, नौ सौ सात, नौ सौ सात दशमलव चार चार बटे में कितने रुपए पर लग रहा है ये इतना interest, हमने कहा सात हजार पाँच सौ बासठ रुपये पे लग रहा है, गुणा सौ कर दोगे तो आंसर आ जाएगा। ठीक है जी, इतना अगर दशमलव हटाएं तो यहाँ नीचे सौ आएगा जो कि सौ से कट जाएगा। अब आप यहाँ पर देखो कितना गुणा हो सकता है। ठीक है, हमें हमारे पास चार ऑप्शन है, एक दो तीन चार, कहीं ना कहीं देखो अगर मैं इसको काटूंगा भी, किसी तरह से काटूंगा भी, तो, तो अगर मैं इसका टेबल दो पढ़ता हूँ तो कहीं ना कहीं दो बार, ठीक है, इस तरह से ही आंसर आ सकता है, दो बार आएगा या ठीक है सात बार आएगा। ठीक है, या तो ये देखो ये जो यहाँ पर ये यूनिट डिजिट है ये दो से कितनी बार कटेगी, हमने कहा या तो दो बार कटेगी, दो दूनी चार, या दो सत्ते चौदह बार कटेगी। तो हमने कहा यूनिट डिजिट अगर देखा जाए तो एक ही में आंसर बारह, तो यही आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये अगर सात बार होता तो देखो कोई ऑप्शन में ऐसा है नहीं जिसमें यूनिट डिजिट सात आ रही हो, तो कहीं ना कहीं ये जितना भी बार कटे, या तो ये बारह बार कटेगा या सत्रह बार कटेगा, क्योंकि इकाई अंक जो है चार है, पूरा पूरा कटेगा तो इसलिए करेक्ट आंसर आना चाहिए। तो हमने कहा सात तो नहीं है, इसका मतलब आंसर कितना है एग्जैक्टली बारह परसेंट है, दो ही यूनिट डिजिट में आ सकता है, इकाई अंक में दो ही दो ही कट सकता है, दो ही बार कटेगा यहाँ पर, ठीक है। दो से चार या तो दो दो से कितनी बार काटें जो यहाँ पर चार आ जाए, तो हमने कहा भाई या तो दो बार कटेगा या सात बार कटेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ये करना था, बारह परसेंट आंसर है, करेक्ट ऐसे ही आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर ले लेते हैं। इसने कहा कि भाई compound interest है, ऑब्टेन हुआ है किसी सर्टेन सम पर, compound interest एंड अमाउंट, ये जो compound interest है और ये अमाउंट है, तो इसका मतलब इसमें से अगर मैं अमाउंट को अमाउंट इस अमाउंट में से ये माइनस कर दूं तो प्रिंसिपल जो है मेरे पास कितना आ जाएगा, आठ हज़ार आ जाएगा, और अमाउंट तो आठ हज़ार आठ सौ बीस है ही, ठीक है। ये जो आठ सौ बीस है वो तो compound interest है, मतलब ब्याज है, और ये जो है वो मिश्र धन है। तो इसमें से अगर मैं अमाउंट अमाउंट में से अगर मैं प्रिंसिपल को compound interest चक्रवृद्धि ब्याज को माइनस कर दूं तो कहीं ना कहीं मूलधन आ जाएगा, जो कि मैं माइनस कर चुका हूं, ठीक है। दो साल का बोला गया है और इसने कहा रेट बताओ भाई, ठीक है। हमने कहा पहले काट लो, पहले तो काट लो, ये आ जाएगा, अगर मैं दो से काटता हूँ तो चार सौ आ जाएगा, दो से काटता हूँ तो चार सौ इकतालीस आ जाएगा, ठीक है। अब दो साल का बोला था तो वर्गमूल कर दो, बीस आ जाएगा और ये इक्कीस आ जाएगा। अब आप ये देखोगे कि एक रुपये का ब्याज है कितने रुपए पर, इस बीस रुपए पर गुणा सौ कर दोगे तो आंसर कितना आ जाएगा आपका, पाँच प्रतिशत आंसर है, जो कि ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। इस तरीके से करना, ये करे हुए क्वेश्चन है बिल्कुल, ठीक है। अगला सवाल अगर आप देखोगे तो इसने कहा चार हजार रुपये पर interest बताना है तीन साल के लिए, नहीं दिया हुआ है interest आपको तीन साल के लिए छः हजार तीस रुपये छः सौ तीस रुपये दशमलव पाँच शून्य, तो रेट आपको बताना है ईयरली क्या है। हमने कहा ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। चार हजार रुपये अगर मूलधन है तो इस पर ये इतना रुपये interest हो गया है, तो इसका मतलब क्या मैं ये बोल सकता हूँ अमाउंट जो है वो इसमें जुड़कर चार हजार छः सौ तीस दशमलव पाँच शून्य हो जाएगी, ठीक है। कहीं ना कहीं इतनी हो जाएगी, चार हजार मूलधन था, क्योंकि interest तो आप कहीं ना कहीं आपको प्रिंसिपल और अमाउंट की जरूरत पड़ेगी अगर डिफरेंस जो है ईयर्स का ज़्यादा है, एक साल का होता तो फिर तो काम हो जाता, ठीक है। यहाँ पर लेकिन आपको डिफरेंस ज़्यादा दिया हुआ है, ईयर ज़्यादा है, इसलिए आपको प्रिंसिपल और अमाउंट चाहिए। आपको रेट पता करना है कैसे, कंपाउंडेड ईयरली, ईयरली का आपको रेट पता करना है, ठीक है। चलो पहले आप इसको काट लो, जितना कट रहा है काट दो, ठीक है। ये दशमलव हटेगा तो यहाँ पर दो जीरो और आ जाएंगी, ठीक है। जीरो से जीरो कट गई हमारी, ठीक है। अब इसको काट लेते हैं, दो से काट लेते हैं, पाँच से काट लेते हैं, पाँच से आठ बार, पाँच अट्ठे चालीस, जीरो जीरो जीरो, ठीक है। पाँच से काट लेते हैं, पाँच निम पैंतालीस, ठीक है, पाँच दूनी दस, पाँच छः तीस और पाँच एकम पाँच, ठीक है। अब ये कहीं ना कहीं क्यूब रूट होने के लिए तैयार है, ठीक है, क्यूब रूट होने के लिए ये तैयार है। तो अगर मैं बात करूं इसकी, तो इसका क्यूब रूट करोगे तो कहीं ना कहीं दो आ जाएगा, दो आठ का क्यूब करा दो आ गया और ये बीस आ जाएगा और ये एक आएगा लास्ट में, तो इसका मतलब एक का एक का एक को एक बार कितने भी बार गुना कर लो एक ही आएगा, इसका मतलब ये इक्कीस का है, ठीक है, बीस के बाद इक्कीस ही आएगा। तो कहीं ना कहीं एक रुपये का ब्याज आ रहा है वो बीस रुपये पर मिलेगा गुना सौ, तो बीस पंजे सौ आ जाएगा। इसका मतलब इसका भी आंसर कितना है, पाँच ही परसेंट है। तो इस तरीके से चीज़ों को करना है, कैलकुलेशन थोड़ा सा फास्ट करनी है। कभी कभी ऐसा हो जाता है कोई ऐसी वैल्यू आ जाती है जो हमने पहली बार देखी है, नहीं पता चल रहा है डिवाइड कैसे करें, तो कहीं ना कहीं आप उसको डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन ज़्यादातर क्वेश्चंस में आप क्या करोगे, मतलब कुल कैलकुलेशन को या यूनिट डिजिट को, इकाई अंक को देखकर चलोगे तो ज़्यादा आसानी चीज़ें रहेंगी। चलो, a sum of money becomes ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी आफ्टर फोर इयर्स एंड सत्रह हज़ार आठ सौ बीस आफ्टर सिक्स इयर्स, ठीक है। कोई मूलधन है जो चार वर्षों बाद ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी हो जाता है और वही मूलधन छः वर्षों बाद कहीं ना कहीं सत्रह हज़ार आठ सौ बीस हो जाता है, ठीक है। आपको interest बताना, और ये कौन से कहाँ का क्वेश्चन है, टायर टू का नहीं, आपको interest नहीं बताना, आपको बताना है क्या सम रहा होगा, ठीक है, कितना मूलधन रहा होगा उसका आधा आपको बताना है, ठीक है। राशि का आधा क्या है, जो ये मूलधन है उसका आपको आधा प्राइस बताना है, ठीक है। हमने कहा ठीक है एक काम कर लेते हैं, यहाँ पर दो है, यहाँ पर दो साल का डिफरेंस है, इसका मतलब कहीं ना कहीं या तो आपको interest पता करना पड़ेगा, ठीक है, या तो interest पता कर लो और या अनुपात से काम कर लो आप इसको, दोनों चीज़ें आसान हो सकती है। तो पहले हम इसको काट लेते हैं, ठीक है। अगर मैं इसको काटूं तो जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, ठीक है। अगर मैं काटूं इसको किससे किससे कट सकता है ये, सात और आठ एक नौ, नौ तीन से कट सकता है, तो तीन से तीन बार नौ और यहाँ पर दो बचे, तीन से नौ बार सत्ताईस और ये छः बार कहीं ना कहीं अट्ठारह जाएगा। तीन से अगर मैं काटूं, तीन से पाँच बार पंद्रह, तीन से नौ बार सत्ताईस और तीन से चार बार बारह, ठीक है। और अगर ये कट सकता है तो बिल्कुल तीन से कट सकता है, नौ से भी कट सकता है, नौ चौक छत्तीस, नौ चौक छत्तीस, ठीक है। नौ से अगर मैं काटूं तो नौ से अगर मैं बात करूं, नौ से नौ से सात बार, ओ सॉरी नौ से छः बार चौवन, ठीक है, और यहाँ पर फिर से पाँच बचा, नौ नौ से छः बार चौवन, ग्यारह से अगर मैं काट दूं तो ये चार आ जाएगा और ये आ जाएगा कितना, छः, ठीक है जी, और ये आ जाएगा दो और तीन, ठीक है, दो और कितना आ जाएगा तीन। इसका मतलब इसके और इसके बीच में अनुपात जो है वो कहीं ना कहीं दो से तीन का है। तो अगर मुझे प्रिंसिपल ही फाइंड आउट करना है तो मुझे रेट की कोई ज़रूरत है नहीं। पहली बात तो यहाँ पर स्क्वायर रूट होगा नहीं इसका, ठीक है। तो इसका मतलब देखो यहाँ पर मुझे रखना पड़ेगा क्या, यहाँ पर मुझे रखना पड़ेगा क्या, कहीं ना कहीं देखो दो साल का यहाँ पर डिफरेंस है, ठीक है, तो यहाँ पर भी मुझे दो साल का डिफरेंस चाहिए और एक और बार मुझे दो साल का डिफरेंस चाहिए, तब मैं प्रिंसिपल को निकाल सकता हूँ। तो अगर मैं ये कहूँ दो से तीन हुआ है तो इसका मतलब कि यहाँ पर भी ये दो से तीन हुआ होगा, ठीक है। इसका मतलब तीन की वैल्यू आपको पता है ग्यारह आठ सौ अस्सी है, तो दो की वैल्यू निकल जाएगी, ठीक है। तो तीन की वैल्यू अगर ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी है तो दो की वैल्यू कितनी आ जाएगी, हमने कहा ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी बटे में तीन गुणा दो आ जाएगी। तो तीन से कितनी बार कटा था ये, कहीं ना कहीं आपका तीन से तीन बार और तीन से नौ बार और तीन से दो बार छः बार, ठीक है। तो दो छिक बारह, दो निम अट्ठारह और एक उन्नीस, दो छिक दो तीन छः और एक सात, कितना आ जाएगा सात सौ बानवे, सेवन नाइन टू जीरो आ जाएगा। इसका मतलब यहाँ पर इसके बीच में सेवन नाइन टू जीरो, लेकिन हमें एक और बार पीछे चलना है क्योंकि ये भी दो से तीन हुआ होगा, ठीक है। तो यहाँ से दो से तीन हुआ होगा, ये तीन की वैल्यू ये है, दो की वैल्यू और निकालनी है, ठीक है। और दो की वैल्यू क्या निकालनी है, एक की वैल्यू निकाल लो, इसका मतलब तीन से भाग कर लो। सेवन नाइन टू जीरो को अगर मैं तीन से भाग कर लेता हूँ तो तीन से तीन से दो बार छः, ठीक है, एक बचा, तीन से एक बचा यहाँ पर, तीन से छः बार अट्ठारह, ठीक है जी, और यहाँ पर बचा दो और इसका बारह, तीन चौक बारह और एक शून्य, छब्बीस सौ चालीस रुपये इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। समझ रहे हो बात, ठीक है। इसमें क्या करना था, अनुपात निकालना था आपको, भाई इनके बीच में अनुपात, फिर इनके बीच में अनुपात, इनके टाइम पीरियड कांस्टेंट रखना है, दो दो साल का पीछे चलते चले जाओ, ठीक है। अगर दो दो साल पीछे चलते चले जाओगे तो आंसर इसका आ जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद है आपको ये क्लास आज की समझ आई होगी। बहुत अच्छे लेवल के क्वेश्चंस रखे थे जो अभी डिफरेंस वाले को, सॉरी डिफरेंस वाले जो रेट ऑफ interest पर आधारित सवाल है, किस किस तरह से रेट ऑफ interest निकाला जाता है, ठीक है, कौन कौन से सवाल रेट ऑफ interest पर या मतलब ब्याज दर पर आधारित होते हैं निकालने के लिए, ठीक है, वो क्वेश्चन आज मैंने कवर किए हैं। तो आशा है आपको ये क्लास पसंद आई होगी। अगर आपको ये पसंद आई है तो आप वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को बताएं। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में। नेक्स्ट क्लास में compound interest की ही क्लास चलेगी अभी आपकी, ठीक है। अभी तो आपसे मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.